ओम गणेशाय नमः, ओम नमः शिवाय। मैं निखिल ज्योतिष आचार्य आप सभी का मेरे चैनल पर पुनः स्वागत करता हूं। आशा करता हूं कि आप सभी स्वस्थ होंगे। महादेव की कृपा आप सभी पर सदैव बनी रहे। कि वीडियो Taurus यानी कि वृषभ के लिए बहुत महत्वपूर्ण है, क्योंकि ये वीडियो है शुक्र महाराज के राशि परिवर्तन के बारे में। शुक्र यानी कि वीनस 12 February को अपना राशि परिवर्तन कर रहे हैं और करीबन 7 मार्च 2024 तक उनका गोचर आपके नवम भाव पे रहेगा। आपके आठवें स्थान को छोड़कर नवम भाव में प्रवेश कर जाएंगे, अपने मित्र यानी कि शनिदेव की राशि में प्रवेश कर जाएंगे। शुक्र क्या है? शुक्र लक्ष्मी है। अगर सरल रूप में कहें तो शुक्र लक्ष्मी ही है, क्योंकि जिसका शुक्र अच्छा कहीं ना कहीं वो व्यक्ति लक्ष्मी युक्त रहता है। शास्त्रों में ये कहा गया है कि शुक्र बृहस्पति इनमें से कोई ग्रह एक अच्छा हो गया, अधिकतम व्यक्ति के जो भौतिक जीवन के कष्ट होते हैं वो तो दूर हो जाते हैं। अब ऐसा तो नहीं है कि व्यक्ति के जीवन में कष्ट नहीं रहेंगे, किसी के जीवन में भौतिक कष्ट होते हैं, किसी के जीवन में कोई और कष्ट होते हैं, लेकिन अगर शुक्र बृहस्पति में से कोई भी अच्छा हो गया, स्पेशली शुक्र, तो व्यक्ति के भौतिक कष्ट एटलीस्ट कम हो जाते हैं। इसलिए शुक्र को बहुत महत्व दिया जाता है। शुक्र धन, ऐश्वर्य, भोग, कहीं ना कहीं विद्याओं के कारक हैं। आप कितना अपने जीवन को एंजॉय कर पाते हैं वो शुक्र है। कई ऐसे लोग होते हैं पैसा बहुत होता है लेकिन जीवन को एंजॉय नहीं कर पाते, जाते हैं जब इस धरती से तो कहीं ना कहीं बहुत सारा पैसा छोड़ कर चले जाते हैं दूसरे लोगों को एंजॉय करने के लिए, लेकिन अपने आप उस पैसा का एंजॉय नहीं करते, क्योंकि उस व्यक्ति का कहीं ना कहीं शुक्र थोड़ा पीड़ित होता है। क्योंकि शुक्र भोग के कारक है, यानी कि वो व्यक्ति को अपने चीज़ों को यूटिलाइज करना, अपने चीज़ों के द्वारा आनंद प्राप्त करना आता है, इसलिए शुक्र बहुत महत्वपूर्ण हो जाते हैं। और यहाँ पर जो शुक्र है वो उनकी युति भी हो रही है मंगल के साथ, और मंगल इस समय बहुत पावरफुल अवस्था में है क्योंकि वो उच्च के हैं, तो इसका भी कुछ ना कुछ प्रभाव आपके जीवन पर अवश्य पड़ेगा। तो क्या सकारात्मक क्या नकारात्मक प्रभाव आपके जीवन पर शुक्र महाराज के इस राशि परिवर्तन का पड़ सकता है, यही सब हम चर्चा करेंगे इस वीडियो में। यदि आपकी लग्न राशि या चंद्र राशि वृषभ है, दोनों ही गाइडेंस के लिए इस राशिफल को देख सकते हैं। आ, मेरा हमेशा से मानना है कि लग्न राशि से देखेंगे तो ज़्यादा सटीकता बैठेगी, अलग अलग राशिफल टेक्निकली बन नहीं सकते। आ, कुछ विशेष उपाय भी अवश्य बताऊंगा वीडियो के अंत में। तो शुरुआत करते हैं। सबसे पहले नवम भाव में शुक्र आ रहे हैं, तो इसका क्या मतलब होता है? बहुत शुभ। शुक्र के नवम भाव में आने को बहुत शुभता युक्त कहा गया है। शास्त्र कहते हैं जिसके नवम भाव में शुक्र आते हैं वो व्यक्ति कहीं ना कहीं अच्छे कार्य करता है, शुभ कार्य करता है, उसके हाथों शुभ कार्य हो पाते हैं। इससे कई मतलब निकल सकते हैं। हो सकता है क्योंकि धर्म के स्थान में है, आपके हाथों धार्मिक कार्य हो। हो सकता है आप किसी धार्मिक स्थल पर जाएं, हो सकता है आप किसी धार्मिक स्थल पर जाके कुछ दान करें, हो सकता है आप किसी धार्मिक स्थल पर जाके कोई बड़ा अनुष्ठान करें, और हो सकता है आप अपने घर में ही कोई बड़ा विधि विधान से अनुष्ठान करवाएं। और इसके अलावा भी हो सकता है आपके अपने जीवन में कुछ बहुत शुभता युक्त कार्य, कुछ बहुत ऐसा कार्य जो अटक रहा था, अब आपके हाथों से वो शुभ कार्य पूर्ण हो सकता है। तो शुक्र का नवम भाव में आना बहुत अच्छा बताया गया है। शास्त्र कहते हैं कि व्यक्ति ब्राह्मणों की सेवा करता है, यानी कि ब्राह्मण कौन? जो आपको ज्ञान देता है, जो आपको कुछ सिखाता है। तो उत्तम पुरुषों की, उत्तम लोगों की आपको यहाँ पर सेवा करने का अवसर मिलता है। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ होती है, क्योंकि शुक्र कहीं ना कहीं शुभता है, केवल बृहस्पति और शुक्र ही दो मात्र ऐसे ग्रह हैं जिनको शुभ ग्रह, नेचुरल बेनिफिक प्लेनेट कहा गया है। इसीलिए जब एक शुभता युक्त, शुभता पूर्ण ग्रह जो मित्र राशि में भी है और आपके लिए तो लग्न के स्वामी भी है, वो जब नवम भाव में आएंगे तो क्या होगा? भाग्य बढ़ेगा। शुक्र से तेज भाग्य बढ़ाने वाला ग्रह अगर कोई होता है तो राहु ही है, लेकिन शुक्र भी कहीं ना कहीं बहुत तेज गति से आपके भाग्य को बढ़ा सकते हैं। शुक्र जो जीवन की लग्जरीज हैं उनको व्यक्ति को प्राप्त करवाता है, और क्योंकि भाग्य स्थान में है, यानी कि जो भी आपको चाहिए था, कुछ लग्जरियस चीज़ खरीदनी थी, कुछ महंगी चीज़ खरीदनी थी, कोई अट्रैक्टिव वस्तु खरीदनी थी, कोई गाड़ी आदि, कोई वाहन आदि खरीदनी थी, नहीं खरीद पा रहे थे, तो यहाँ पर वो योग बनाएंगे शुक्र कि आपको इन सब चीज़ों में कुछ ना कुछ अच्छा प्राप्त होगा। नई दिशा दिखती है व्यक्ति को गुरुओं द्वारा। अब ये गुरु का स्थान है नवम भाव, और शुक्र अपने आप में एक गुरु है। कई बार हम ज्ञान की बात करते हैं, बृहस्पति महाराज की बात कर लेते हैं, बृहस्पति ज्ञान के कारक हैं, गुरु हैं, लेकिन शुक्र को भूल जाते हैं। कारण कि हमें लगता नहीं, क्योंकि हम तो शुक्र के साथ क्या अटैच करते हैं, सेक्सुअल प्लेजर्स, भोग, लग्जरीज। हम ये भूल जाते हैं कि शुक्र दैत्याचार है। जहाँ बृहस्पति के पास सारे वेदों का ज्ञान है, कर्म कांड है, सब कुछ है, शुक्र के पास तंत्र है। जो आज के टाइम में टेक्निक यूज होती है वो तंत्र है। शुक्र के पास मृत संजीवनी विद्या है, यानी कि शुक्र अपने आप में ज्ञान के कारक है, गुरु है, दैत्य गुरु है। इसलिए जब वो नवम भाव में आएंगे तो आपको किसी गुरु का सानिध्य प्राप्त हो सकता है, किसी से मार्गदर्शन प्राप्त हो सकता है, और कोई ना कोई नई विद्या सीखने का भी आपको अवसर यहाँ पर प्राप्त होता है। अब थोड़ा सा कारण यह है कि बहुत कम समय का गोचर होता है शुक्र का, लेकिन फिर भी अगर व्यक्ति को व्यक्ति इस टाइम को यूटिलाइज करे तो अपने जीवन में कुछ ना कुछ अच्छा, कुछ ना कुछ अच्छा सीख अवश्य सकता है। और धन, ऐश्वर्य, इन सब चीज़ों के लिए शुक्र का नवम भाव में आना बहुत शुभ होता है। जब भाग्य स्थान बली होगा तो क्या होगा, तो व्यक्ति का भाग्य जब साथ देता है तो उसके कार्य बनने शुरू होते हैं। आप देखेंगे कभी कभी आपके जीवन में जब भाग्य का साथ मिलता है, बड़े से बड़ा कार्य बहुत आराम से हो जाता है, और जब विपरीत होता है इसके तो छोटे से छोटा कार्य भी ऐसा लगता है कि भाई ये तो कभी पूरा होगा ही नहीं। वहाँ पे भाग्य का ही कहीं ना कहीं साथ या फिर उसकी दूरी का कुछ ना कुछ योग बनता है। तो इसलिए नवम भाव के जो शुक्र हैं बहुत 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 अच्छे रिजल्ट आपको देने वाले हैं। मैं तो यही कहूँगा इस समय का उपयोग कीजिएगा, आपके लिए बहुत अच्छा है। आ, यहाँ पर अब देखते हैं शुक्र की आ, शुक्र का जो स्वामित्व है वो क्या है। शुक्र आपके लग्नेश है, लग्नेश का नवम भाव में आना भाग्य योग, लक्ष्मी योग, राजयोग, नव पंचम केंद्र त्रिकोण राजयोग बनता है, क्योंकि जब केंद्र के स्वामी अगर त्रिकोण में जाते हैं तो उसको राजयोग कहते हैं, और लक्ष्मी स्थान है तो ये लक्ष्मी योग भी बन रहा है। तो सब कुछ आपके फेवर में ही जा रहा है, कहीं ना कहीं भाग्य भी साथ देगा, लक्ष्मी भी प्राप्त होगी और एक नई क्लैरिटी के साथ आपका जीवन आगे बढ़ेगा। इसके साथ ही शुक्र आपके छठे भाव के भी स्वामी हैं। ये थोड़ा कष्टकारी हो सकता है क्योंकि ये आपके पिताजी की सेहत के लिए अच्छा नहीं होगा, और क्योंकि मंगल ऑलरेडी बैठे हैं उनकी सेहत को और थोड़ा सा नुकसान पहुंच सकता है, और बॉसेस कहीं ना कहीं आपके विरोध विरोधी हो सकते हैं। आप ये देखेंगे कहीं ना कहीं यहाँ पे अपने बॉसेस से आपको बच के रहना है, क्योंकि भले आपके मुख पर वो आपके लिए कुछ बुरा ना बोले, लेकिन आपके पीठ पीछे आपके लिए बहुत कुछ बुरा कर सकते हैं। तो थोड़ा सा बच के रहेंगे तो आपके लिए अच्छा रहेगा। शुक्र के साथ मंगल है, उनकी भी बात करनी पड़ेगी। देखिए मंगल सॉरी शुक्र ऐश्वर्य है, भोग है, लग्जरीज है, पैसा है, लेकिन मंगल ऊर्जा है। तो जब मंगल की ऊर्जा भी शुक्र को मिल गई, यानी कि वो जो उनका कारकत्व है वो और प्रबल हो गया। तो मंगल से, और मंगल उच्च के भी हैं, यानी कि ये जो सारे कारकत्व हैं शुक्र के, उनमें और निखार आ जाएगा और ऊर्जा आ जाएगी मंगल के कारण। और मंगल क्योंकि आपके लिए कहीं ना कहीं बारहवें घर के स्वामी हैं और सप्तम भाव के स्वामी हैं, सप्तम के स्वामी होने के नाते यहाँ पर जब योग है तो बिजनेस में अचानक से नए ऑफर आएंगे, और क्योंकि बारहवें घर के स्वामी हैं यानी कि कहीं ना कहीं विदेश जाने का भी अवसर मिलेगा, और नवम भाव में है पुनः दिखाता है तीर्थ स्थलों के दर्शन हो सकते हैं। अब मंगल शुक्र युति बहुत विशेष होती है। कारण क्या है कि काल पुरुष की कुंडली में कहीं ना कहीं मंगल और शुक्र ये ऐसे भाव ग्रहण करते हैं जो बहुत महत्वपूर्ण होते हैं। मंगल मेष यानी कि पहले भाव के स्वामी है और शुक्र दूसरे भाव के, यानी कि पहले और दूसरे भाव का योग यानी कि धन योग। तो इन दोनों की युति जब भी होती है वो धन योग बनाती ही है। और क्योंकि ये जो युति है ये इनके नवम भाव में हो रही है, आपके नवम भाव में हो रही है, यानी कि भाग्य साथ देगा धन अर्जित करने के लिए। दूसरा, आ, काल पुरुष की कुंडली में मंगल पहले घर के स्वामी है, शुक्र सप्तम के स्वामी है, सप्तम के भी स्वामी है, यानी कि अपने आप में इनकी युति विवाह का योग भी बनाती है। और अगर किसी ऐसे स्थान पर होता है जिसका विवाह से संबंध होता है, जैसे कि नवम, क्योंकि त्रिकोण स्थान है, शादी से कहीं ना कहीं संबंध उनका बन जाता है, क्योंकि सप्तम से भी तीसरा और सप्तम के स्वामी स्वयं मंगल भी हैं, तो ये विवाह के आपके बहुत संपूर्ण, बहुत शुभ योग बना रहे हैं। तो कहीं ना कहीं उस एंगल में भी आपको बहुत अच्छा, बहुत शुभता कुछ ना कुछ प्राप्त हो सकती है। पंचम से, क्योंकि पंचम में है, जो लोग रिलेशनशिप में है उनके रिलेशनशिप में भी एक ताजगी, एक ऊर्जा यहाँ पर आ सकती है।
जो लोग काम करते हैं, जॉब करते हैं, उनसे बस ये कहूँगा कि थोड़ा सा, जैसे मैंने कहा, बॉसेस से बच के रहेगा, अदरवाइज तो ये समय आपका अच्छा रहेगा, क्योंकि पंचम से पंचम में ये बहुत विशेष योग बन रहा है। स्टूडेंट्स को भी कहीं ना कहीं अचानक से कुछ शुभता युक्त न्यूज़ मिल सकती है। तो अधिकतम यहाँ पर बहुत अच्छा आपको रिजल्ट मिलता हुआ दिख रहा है, क्योंकि शुक्र यहाँ से तीसरे भाव को भी देख रहे हैं। आ, कहीं ना कहीं कुछ ऐसी इच्छाएं जागृत होंगी जो आपको आगे बढ़ने पर विवश करेंगी, और जब इच्छाएं आगे बढ़ने पर विवश करती है, ना कि शॉर्टकट लेने पर, तो व्यक्ति और आगे बढ़ता है और सफलता प्राप्त करता है। तो अच्छा दिख रहा है सब कुछ। अगर सेहत के हिसाब से बात करूं तो नसों की प्रॉब्लम, हार्मोनल डिसऑर्डर, रक्त विकार और इन्फेक्शंस और बॉडी में इन्फ्लेमेशन आपको तंग कर सकता है। आंखों के भी रोग तंग कर सकते हैं। उपाय क्या करना है, आपको खीर बनानी है केसर युक्त, यानी कि खीर में थोड़ा केसर डालना है। लक्ष्मी जी को गुलाब की माला अर्पण करनी है और एक घी का दिया जलाना है, खीर का भोग लगाना है और आपको लक्ष्मी जी की एक बार आरती करनी है कपूर के साथ। ये कर लेंगे, आपके लिए ये जो शुक्र महाराज का गोचर है अच्छे प्रभाव अवश्य देगा। आशा करता हूँ कि वीडियो काम आएगी। चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर लीजिए। अगली वीडियो में लूंगा, तब तक के लिए ओम नमः।